Yo what's up guys welcome back once again. तो आज की लेस्बियन स्टोरी थोड़ी हटके है। ये कहानी है दो लड़कियों की जो कि एक दूसरे को अपना बेस्ट फ्रेंड मानती है, लेकिन दोनों में से एक को अपनी बेस्ट फ्रेंड से प्यार हो जाता है और दोनों के बीच में सब कुछ होता है, दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं, लेकिन दोनों के बीच में ऐसा क्या होता है कि दोनों की दोस्ती हमेशा के लिए टूट जाती है। सो या गाइस, हम कहानी में आगे देखेंगे कि इन दोनों के बीच में ऐसा क्या हुआ जो दोनों के रास्ते अलग अलग हो गए। तो या आप वीडियो एंड तक देखना, ये कहानी थोड़ी इमोशनल, रोमांटिक और ड्रामा से भरी हुई है। और वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले चैनल पर पहली बार आए, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो कहानी शुरू करते हैं। कहानी शुरू होती है एक लड़की से जिसका नाम है inayat. inayat अब इक्कीस साल की है और ये कॉलेज में स्टडी कर रही है और साथ साथ ये जॉब भी करती है। inayat की एक बेस्ट फ्रेंड भी है जिसे ये फ्रेंड से बढ़कर मानती है, उसका नाम है नायरा। नायरा कॉलेज में नहीं पढ़ती, वो सिर्फ जॉब करती है। जब से inayat ने जॉब करना स्टार्ट किया है तब से ये नायरा को ज़्यादा समय नहीं दे पाती है, मतलब कि ये नायरा से ज़्यादा मिल नहीं पाती और नायरा भी काम में बिज़ी रहती है और वो भी inayat से ज़्यादा नहीं मिल पाती। लेकिन जब भी नायरा जॉब से घर आती है तो वो inayat के घर के पास आती है और वो हॉर्न बजाती है। जब भी नायरा हॉर्न बजाती है inayat बाहर आती है और उसे देखती है और दोनों बस एक दूसरे को दूर से ही देखते हैं और एक दूसरे से मिल लेते हैं। लेकिन कभी-कभी inayat दरवाजे से बाहर भी आ जाती है और वो नायरा को गले लगा लेती है। तो जैसा कि मैंने अभी बताया कि inayat अपनी बेस्ट फ्रेंड नायरा को दोस्त से बढ़कर मानती है, तो क्या नायरा भी inayat को दोस्त से बढ़कर मानती है या नायरा सिर्फ inayat को दोस्त ही मानती है? ये तो हम कहानी में आगे ही देखेंगे। फिलहाल कहानी में नायरा और inayat का रोज का हो चुका था। नायरा जॉब से आती, inayat के घर के पास आके हॉर्न बजाती और inayat बाहर आती और उसको देखती। एक दिन की बात है जब नायरा बहुत देर के बाद आती है, inayat तो उसकी रात कब से तक रही थी, वो तो उस समय देख रही थी कि कब आए नायरा, लेकिन नायरा थोड़ी देर के बाद आती है और जब नायरा आती है तो inayat उसके पास आती है और उससे कहती है कि यार आज इतनी देर कैसे कर दी। तो नायरा कहती है कि अरे ऑफिस में एक पार्टी था यार, इसलिए थोड़ी सी देर हो गई। फिर inayat कहती है ओ अच्छा। फिर नायरा कहती है यार तुझे तो पता ही है ना inayat, मेरा कोई बॉयफ्रेंड नहीं है और तुझे पता है आज पार्टी में ना सभी बहुत सारे कपल्स आ रखे थे, मेरी जितनी भी फ्रेंड्स हैं सभी रिलेशन में, और उनको देख के ना मुझे जेलसी हो रही थी, मैं भी चाहती हूँ काश मेरा कोई बॉयफ्रेंड होता। नायरा कहती है कि जब स्कूल में थी तो पढ़ाई पे ध्यान दिया, कॉलेज में थी पढ़ाई पे ध्यान दिया, ये प्यार व्यार के लिए तो कभी समय नहीं मिला यार, और तुझे तो पता ही है ना inayat, मेरी फ्रेंड, मेरी गर्लफ्रेंड, मेरी बॉयफ्रेंड सब तू ही है यार। लेकिन लेकिन जब मैं अपने ऑफिस के दोस्तों को देखती हूँ अपने बॉयफ्रेंड के साथ तो मेरा भी मन करता है कि काश मेरा भी कोई बॉयफ्रेंड होता, मैं भी उसके हाथ पकड़ के घूमने जाती, मूवीज़ देखने जाती, लेकिन मेरे तो कोई बॉयफ्रेंड बना ही नहीं है। मेरे को पसंद तो बहुत लोग हैं, लेकिन मैं ना उन्हें बोलने से डरती हूँ। एक काम करना inayat, मेरी किसी से सेटिंग करवा दे यार। inayat कहती है कि यार नायरा, तुझे तो पता ही है ना, मैं लड़कों से बात नहीं करती और मैं तो किसी को जानती भी नहीं हूँ। नायरा कहती है क्या यार inayat, तू भी ना मेरी ही तरह। और ये दोनों ऐसे एक दूसरे से बात कर ही रहे होते हैं। तभी नायरा देखती है कि खिड़की से एक लड़का इन दोनों को बहुत देर से देख रहा है। जब नायरा उस लड़के को ध्यान से देखती है तो वो लड़का बहुत हैंडसम होता है और दिखने में बहुत खूबसूरत। नायरा जब उसे देखती है तो वो inayat को इशारे ही इशारे में कहती है कि वो देख लड़का। तो फिर inayat भी उसे देखती है तो फिर inayat कहती है अच्छा वो वो तो पड़ोसी है यार, उसकी मम्मी को मैं जानती हूँ और शायद इसको भी जानती हूँ, ये मेरे घर आ चुका है। तो नायरा कहती है वाओ, सच में तू इसे जानती है क्या यार, तू इतने हैंडसम लड़के को जानती है और मुझे बताई भी नहीं, मेरी इससे ही बातचीत करवा दे, ये मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। तो उसकी बात सुन के inayat को गुस्सा आने लगता है। वो कहती है क्या यार नायरा, मैं क्यों कैसे बात करवा दूँ, मुझे नहीं पता कि कैसे करवाते हैं। नायरा कहती है यार तू एक बार उससे बोल के तो देखना, क्या तुम मेरे दोस्त से बात करना चाहोगे? अगर वो हाँ बोलता है तो फिर मिलने के लिए बुला लियो और ना बोलेगा तो कोई बात नहीं। नायरा की ये सब बातें सुन के inayat को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। inayat तो नायरा की ये सब बातें सुन के बहुत गुस्सा हो जाती है और inayat जब उस लड़के को देखती है तो वो लड़का अभी भी खिड़की के पास ही था और उस लड़के को देख के inayat मनी मन में कहती है ये लड़का क्यों आया बाहर। नायरा बहुत inayat को कह रही थी कि मेरी बात करा दे, तो नायरा की खुशी के लिए ना inayat कह देती है ठीक है मैं उससे बात करूँगी, अगर वो हाँ बोलता है तो मैं तुझे बता दूँगी और ना बोलेगा तो भी बता दूँगी। तो उस inayat की बात सुन के नायरा बहुत खुश होती है, उसे गले लगा लेती है और फिर नायरा वहाँ से चली जाती है। inayat ने नायरा को तो हाँ बोल दिया था, लेकिन वो अंदर से बहुत चल रही थी और उसे गुस्सा भी आ रहा था। और जब inayat सोचती है कि उस लड़के से बात किया जाए, वो सोचती है लेकिन अपनी सोच को रोक लेती है, वो जाती ही नहीं है लड़के से बात करने के लिए। अगले दिन जब नायरा रात को आती है तो वो बहुत खुश होती है, उसे लगता है कि inayat ने बात कर ली होगी। फिर वो inayat को कहती है कि तूने उससे बात की? तो inayat कहती है नहीं यार मेरे पास इतना टाइम थोड़ी है। और नायरा कहती है क्या यार inayat, अरे तू ही तो मेरी दोस्त है, अब तू मेरी मदद नहीं करेगी तो कौन करेगा, एक बार बात करना यार, मैं भी चाहती हूँ कि मैं उसके बाइक पे बैठूँ, उसके कंधे पे हाथ रख के। ये सब सुन के तो inayat का गुस्सा अब उबलने लगता है, उसे नायरा पे भी गुस्सा आ रहा होता है, लेकिन वो गुस्से को अब काबू में करती है। फिर inayat कहती है अच्छा ठीक है कल तू आएगी ना मैं उससे बात कर लूँगी। तो नायरा कहती है हाँ प्लीज़ कर लियो यार, कल मुझे हाँ सुनना है ना नहीं। तो inayat कहती है अच्छा ठीक है अब तू जा, रात हो चुकी है। नायरा वहाँ से चली जाती है। अगले दिन जब inayat किचन में काम कर रही थी तभी वो लड़का आता है। उस लड़के को देख के inayat को नायरा की बात याद आ जाती है। वो सोचती है कि चलो बात कर ही लेती हूँ। फिर inayat उस लड़के के पास जाती है, हेलो करती है। वो लड़का कहता है हेलो। फिर inayat उस लड़के से उसका नाम भी पूछ लेती है। वो लड़का कहता है मेरा नाम है ऋषभ। तो फिर inayat कहती है ऋषभ तुम मेरी एक दोस्त को तो जानते ही होगे ना जो रात को आती है, क्या तुम उससे बात करना चाहोगे? तो ऋषभ कहते हैं अच्छा वो दोस्त जो रात को आती है हॉर्न बजाती है, आपको पता है जब भी वो हॉर्न बजाती है मैं सोया रहता हूँ, मेरी नींद खुल जाती है और उसकी वजह से पता नहीं कितनी बार मेरी नींद ख़राब हुई है। तो फिर inayat कहती है कोई बात नहीं, वो सब छोड़ो, मैंने तुमसे कुछ पूछा है, उसका हाँ या ना में रिप्लाई दो। तो वो कहती है कि ठीक है, मैं एक बार उससे मिलना चाहूँगा। ऋषभ कहता है कि वो लड़की मेरे से क्यों मिलना चाहती है? तो inayat कहती है अरे वो तुमसे दोस्ती करना चाहती है और एक लड़की एक अनजान लड़के से क्यों मिलना चाहेगी? तो वो ऋषभ शर्मा जाता है और वो कहता है ठीक है मैं मिल लूँगा। जब वो जब वो लड़का मिलने के लिए हाँ बोल देता है तो inayat को नायरा की बात याद आती है। नायरा ने कहा था कि वो लड़का जब हाँ बोल दे तो उसे मेरा नंबर दे देना और तो inayat नायरा की खुशी के लिए ऋषभ को नायरा का नंबर दे देता है और ऋषभ तुरंत ही नायरा को कॉल करता है और वो दोनों उधर बात करते हैं। और संडे का दिन आता है, उस दिन नायरा और ऋषभ मिलने का प्लान बनाते हैं, लेकिन इसकी खबर inayat को नहीं थी और रोज़ की तरह inayat नायरा का राह तक रही होती है कि नायरा कब आएगी। inayat सोचती है क्या यार आज तो संडे है ना, आज थोड़ी उसे जॉब पे जाना था और वो आज आई क्यों नहीं। फिर थोड़ी देर के बाद नायरा आ भी जाती है और नायरा इतनी खुश थी कि क्या ही बोलूँ। फिर inayat कहती है कि वाह इस खुशी का राज क्या है। तो फिर नायरा अपनी स्कूटी साइड में करती है और वो inayat को गले लगा लेती है और वो कहती है कि तूने मेरी विश पूरी कर दी। तो inayat कहती है कौन सी विश? तो नायरा कहती है यार तूने ही तो ऋषभ से बात करवाई ना, और आज मैं पूरा दिन ऋषभ के साथ थी और तुझे पता है मैं उसके बाइक पे घूमी और आज हमने एक दूसरे के साथ बहुत टाइम स्पेंड किया। नायरा सारा दिन ऋषभ के साथ थी और उसने ऋषभ के साथ टाइम स्पेंड भी किया। ये सुन के तो inayat के रंग ही उतर जाता है, से बहुत दुखी हो जाती है।
वो अंदर
वो बस नायरा को दिखाने के लिए चेहरे पे मुस्कान रखती है। नायरा ऋषभ की बहुत तारीफ करती है। वो कहती है कि ऋषभ तो बहुत अच्छा इंसान है और वो मेरे से दोबारा मिलना चाहता है। inayat कहती है कि तुम दोनों एक दूसरे के साथ मिले, बातें किए, घूमे फिरे, वो सब तो ठीक है, लेकिन नायरा तू तो मुझे अपना सब कुछ मानती है ना, तूने मुझे बताया क्यों नहीं कि तू उससे मिलने जा रही है? तो नायरा कहती है ओ सॉरी inayat, वो क्या है ना मैं बहुत बिज़ी थी और मैं बहुत एक्साइटेड भी थी और इसी एक्साइटमेंट में मैं तुझे बताना ही भूल गई। inayat को थोड़ा सा गुस्सा आ जाता है और वो नायरा को कहती है अच्छा तो उसके साथ घूम फिर रही थी और मैं सारा दिन यहाँ खिड़की के पास बैठा तेरी राह तक रही थी, तुझे कोई फिक्र ही नहीं है। तो नायरा inayat को गले लगा के कहती है कि अरे मेरी जान मुझे माफ़ कर दे, मैंने गलती कर दी, तुझे नहीं बताया, अगली बार से हर चीज़ बताऊंगी और तू मेरे से नाराज़ क्यों है? अच्छा बता क्या खाएगी, चल कहीं बाहर घूमने चलते हैं। वैसे तो inayat बहुत गुस्सा थी लेकिन नायरा उसे कैसे ना कैसे करके मना ही लेती है। तो inayat अपने गुस्से को काबू में रखती है, शांत करती है और वो नायरा के पीछे बैठ के बाहर घूमने चली जाती है। और रास्ते में जब वो दोनों जा रहे होते हैं तो नायरा के लबों पे बस ऋषभ का ही नाम था, ऋषभ ऐसा है, ऋषभ वैसा है, और inayat बस उसकी बातें ही सुन रही थी। फिर inayat को फिर से गुस्सा आने लगता है और वो नायरा की कमर को पकड़ लेती है और वो कहती है बस कर, तेरी विश पूरी हो गई ना, तू मिल लेना उससे, तू उसकी बाइक पे घूम लेना, तुम दोनों ने टाइम स्पेंड कर लिया ना, अब बस तू उससे दोबारा मिलने नहीं जाएगी।
inayat की ये बात सुन के नायरा को हंसी आ जाती है। वो हंसते हुए कहती है अच्छा ठीक है, मैं उससे नहीं मिलूंगी, लेकिन सिर्फ एक बार, क्योंकि ना उसने मुझे बोला था कि कुछ ज़रूरी बात करनी है, तो पता नहीं वो ज़रूरी बात क्या होगी, तो एक बार बस मैं उससे मिल लूँ, फिर उसके बाद कभी नहीं मिलूंगी। नायरा कहती है कि inayat तेरी कसम मैं उससे दोबारा कभी नहीं मिलूंगी, बस एक बार तो मिलने दे। तो inayat कहती है ठीक है, ये लास्ट बार मिल रही है उससे तू। नायरा कहती है अच्छा ठीक है। वो दोनों मस्त बाहर घूमते फिरते हैं और खाते पीते हैं। फिर अगले हफ्ते ही जब नायरा को ऋषभ बुलाता है तो नायरा तो खुशी खुशी ऋषभ से मिलने चली जाती है। उधर ऋषभ और नायरा एक दूसरे से मिल रहे थे, बातें कर रहे थे। उधर इधर घर में बैठ के inayat जल रही थी। वो सब कुछ सोच रही थी कि पता नहीं नायरा ऋषभ को कहाँ कहाँ छू रही होगी, और ये सब इमेजिन करके तो उसे और गुस्सा आ रहा होता है। वो अपने गुस्से को काबू में भी करती है, लेकिन क्या करे, ये जलन तो उसकी कमी नहीं हो रही थी। और फिर रात हो जाती है और रोज़ की तरह नायरा आती है और आते ही वही सब शुरू, ऋषभ ऐसा है, ऋषभ ने वो किया, ऐसे बोला, वो बोला। वो ऋषभ की तारीफ़ों की पुल बांधने लगती है। inayat तो पहले से ही गुस्से में थी और जब वो देखती है कि नायरा फिर से ऋषभ की तारीफ़ करने लगी है तो उसका गुस्सा सर से ऊपर होने लगता है और वो चिल्ला के नायरा को कहती है बस कर यार, जब देखो जब से आई है मेरे बारे में एक बार भी नहीं पूछा, उसकी तारीफ़ करी जा रही है, अब छोड़ तू उससे मिल लेना, अब उससे कभी मिलने नहीं जाएगी। तो नायरा को भी गुस्सा आ जाता है और वो कहती है यार तुझे क्या प्रॉब्लम है, मैं उससे कितनी बार भी मिलूँ, मैंने बोला ना वो इंसान बहुत अच्छा है और आज के ज़माने में वैसा लड़का मिलना नामुमकिन है। तो inayat कहती है कि देख तू उस लड़के से बस दो बार ही मिली है, लेकिन मैं इस लड़के को रोज़ देखती हूँ और तुझे पता है ये गली में जितनी भी लड़कियाँ आती जाती है ना उसे ताड़ता है, ये लड़का अच्छा नहीं है यार। inayat की ये सब बातें सुन के नायरा कुछ सोच में पड़ जाती है। वो सोचने लगती है क्या सच में ऋषभ ऐसा है जो लड़कियों को देखता है गंदी नज़रों से। inayat उसे फिर से कहती है कि देख नायरा, मैं नहीं चाहती मेरी दोस्त किसी गलत हाथ में जाए, तेरी भलाई के लिए कह रही हूँ, वो लड़का तेरे लिए सही नहीं है। तो फिर नायरा कुछ सोच के बोलती है तू सही कह रही है, मैं उससे अब कभी नहीं मिलूंगी। फिर inayat कहती है अच्छा सुनना, जाने से पहले सुन तो ले। नायरा कहती है हाँ बोलना। inayat कहती है कि एक्चुअली कल मेरे मम्मी पापा शहर जा रहे हैं और वो सुबह जाएंगे लेकिन रात को आ जाएंगे, तो हम दोनों एक दूसरे से अच्छे से मिल नहीं पा रहे हैं ना एक दूसरे से बात कर पा रहे हैं, क्या तू कल मेरे घर आ जाएगी? तो नायरा कहती हाँ क्यों नहीं यार। और नायरा जॉब से छुट्टी ले लेती है और वो inayat के घर जाने का प्लान बना लेती है। फिर अगले दिन शाम के सात बजे के आसपास नायरा inayat के घर आती है और वो साथ में कुछ पीने का और मछली के पकौड़े भी लेके आती है। तो उसको देख के inayat कहती है अरे इसकी ही तो ज़रूरत थी, अच्छा हुआ तू लेके आ गई। तो नायरा कहती है मुझे पता था इसी की ज़रूरत होगी। फिर inayat नायरा को अंदर लेके आती है। फिर inayat कहती है तुझे पता है नायरा, मेरे मम्मी पापा आज नहीं आ रहे, वो कल आएंगे। ये सुन के तो नायरा के मन में लड्डू फूटने लगता है, दोनों के अंदर खुशियों की लहर दौड़ने लगती है। वो दोनों बहुत खुश थे कि आज पूरी रात सिर्फ दोनों की है और कोई नहीं आएगा इन्हें डिस्टर्ब करने। दोनों जल्दी जल्दी प्लेट लगाते हैं, उसमें मछली के पकोड़े डालते हैं और दो गिलास लेके inayat आती है और उसमें बियर डालती है। दोनों फर्स्ट टाइम ये ट्राई करने वाले थे और दोनों घबराए हुए भी थे और बहुत खुश भी थे।
दोनों उसको पीने से पहले टीवी पे एक सॉन्ग चला देते हैं। सॉन्ग बहुत अच्छा था और दोनों नाचते लगते हैं और नाचते नाचते चीयर्स करते हैं और पीने लगते हैं। वो दोनों सब कुछ ख़त्म कर देते हैं। उनका खाना ख़त्म हो चुका था और पीने वाली चीज़ भी ख़त्म हो चुकी थी और दोनों को धीरे धीरे नशा भी होने लगा था और जो गाना उन्होंने चला रखा था दूसरा गाना प्ले होता है और उसमें एक सीन आता है और उसको देख के नायरा कहती है कि वाह यार क्या सीन है। फिर inayat तो उसकी बात सुन के हंसने लगते हैं। फिर नायरा inayat के पास आती है, उसे छेड़ने लगती है। कभी वो उसके कमर पे टच करती, कभी वो उसके होठों को छूती, तो कभी उसके दुपट्टे को हटाती और नायरा ऐसे ही मस्करी कर रही थी inayat के साथ। तो inayat कहती है तू इस गाने को सुन के नाचती रह, फिलहाल मेरे सिर में दर्द हो रहा है और मुझे चक्कर भी आ रहे हैं, तो मैं ना सोने जा रही हूँ। और ये बोल के inayat कमरे में चली जाती है, वो बेड पे लेट जाती है। पीछे से नायरा भी आती है और वो inayat के कमर को पकड़ लेती है, उस पर चिपक के सो जाती है और वो कहती है कि आज रात के लिए तू मेरी गर्लफ्रेंड है और मैं तेरे साथ वो सब कुछ करूँगी जो मेरा मन करेगा। inayat हंसते हुए कहती है तू पागल हो चुकी है, तुझे चढ़ गई है, तू एक काम कर चुपचाप सो जा। पहले तो inayat को यही लगता है कि नायरा नशे में है और वो कुछ भी बोल रही है, लेकिन जब inayat नायरा की आंखों में देखती है तो उसे ऐसा लग रहा था कि नायरा की आंखें सब कुछ बयां कर रही हैं और inayat समझ चुकी थी कि नायरा उसे किस करना चाहती है, तो inayat भी नायरा को मना नहीं करती और देखते ही देखते नायरा उसे किस कर लेती है और inayat के लिए ये बहुत ही खूबसूरत पल होता है और उसकी ज़िंदगी का पहला किस भी होता है। ये किस बहुत देर तक चलता है। दोनों एक दूसरे की बाहों में थे और कस के पकड़ रखा था दोनों ने एक दूसरे को और किस भी किए जा रहे थे और दोनों नशे में सारी हदें पार कर देते हैं। inayat उसके साथ सब कुछ करना चाहती थी और नायरा भी कहाँ रुकने वाली थी, वो भी तो सब कुछ करना ही चाहती थी। नायरा inayat के पूरे जिस्म को चूमती है और उसको मज़े देती है और दोनों एक दूसरे के साथ मज़े करते हैं और एक दूसरे की बाहों में ही लिपट के सो जाते हैं। दोनों के लिए ये रात बहुत ही रंगीन और बहुत ही यादगार होने वाली थी। फिर ये दोनों एक दूसरे की बाहों में ही सो जाते हैं। सुबह उठती हैं तो फिर नायरा inayat से वैसी नज़रें नहीं मिला रही थी जैसे वो पहले मिलाया करती थी, वो उससे नज़रें चुरा रही होती है और नायरा रात की कोई भी बात inayat से नहीं करती और inayat भी रात की बात नायरा के सामने नहीं छेड़ती। inayat ये देखती है कि नायरा के अंदर कुछ बदलाव आ रखे हैं, वो पहले जैसी नहीं रही। वो भी सोचती है एक रात में इतना कोई कैसे बदल सकता है। inayat तो नायरा से बहुत बातें करना चाहती थी, लेकिन नायरा थी वो तो inayat को देख भी नहीं रही थी और नायरा वहाँ से बिना कुछ बोले चली जाती है। और ऐसे ही दो तीन दिन बीत चुके थे। अब तो नायरा inayat से मिलने भी नहीं आती थी। फिर कुछ दिनों के बाद inayat की मम्मी inayat के पास आते और उससे कहते कि बेटा तेरी जो दोस्त है नायरा, उसको मैंने मार्केट में देखा, उसके साथ एक लड़का भी था, क्या उसका कोई बॉयफ्रेंड है क्या? inayat कहती है नहीं माँ, वो तो सिंगल है, मैं उसको अच्छे से जानती हूँ, उसका कोई भी बॉयफ्रेंड नहीं है। तो inayat की मम्मी कहती है अच्छा छोड़ो, मुझे क्या है। फिर उसी ही रात को नायरा आती है inayat से मिलने। inayat नायरा को देख के बहुत खुश होती है, वो तुरंत दौड़ी दौड़ी नायरा के पास आती है और वो कहती है कि नायरा तुम मार्केट में किसके साथ थी? ये सुन के नायरा थोड़ी सी घबरा जाती है और वो कहती है कि तो तुम्हें किसने बताया ये सब, और कोई तो नहीं थी मेरे साथ, और हुआ क्या है? inayat कहती है कुछ भी नहीं हुआ, मैं बस पूछ रही हूँ कि किसके साथ थी। inayat नायरा से ये भी कहती है तुम इतना घबरा क्यों रही हो? तो नायरा कहती है नहीं मैं नहीं घबरा रही हूँ। और नायरा उसकी बात को घुमाने फिराने लगती है, वो कुछ भी साफ साफ नहीं बताती कि वो किसके साथ मार्केट में थी। फिर कुछ देर के बाद नायरा खुद ही बता देती है कि inayat मैं ऋषभ से मिली थी, मैंने उसको नहीं बुलाया ना उसने मेरे को बुलाया, वो तो बस हमने एक दूसरे को देखा और बात करने लग गए, बाकी हमारे बीच ऐसा कुछ भी नहीं है जो तू सोच रही है। नायरा को inayat को तो गुस्सा आ जाता है और वो कहती है कि तू उससे मिली, मैंने तुझसे कितनी बार मना किया, तुझे मैंने अपनी कसम भी दी थी, लेकिन फिर भी तू उससे मिली। अगर तूने उसे मार्केट में देखा तुझे अपना रास्ता बदल लेना चाहिए था ना, तो उसके पास क्यों गई, क्यों तुमने एक दूसरे के साथ बात की और तू उससे मिली बात की और ये बात तूने मुझे बताया भी नहीं। वो तो अच्छा हुआ मेरी मम्मी ने मुझे बता दिया, वरना मुझे तो पता भी नहीं चलता। और inayat गुस्से में अपने कमरे में चली जाती है, वो पलट के नायरा को देखती भी नहीं है। नायरा उसे रोकने की कोशिश करती है लेकिन inayat गुस्से में थी, वो बिल्कुल भी नहीं सुनती। फिर वो इन नायरा सोचती है कि अभी inayat के पास जाना सही नहीं है, इसीलिए नायरा भी वहाँ से चली जाती है। फिर उसी दिन रात को नायरा का कॉल आता है inayat को। inayat कुछ नहीं कहती, वो सिर्फ कॉल उठा लेती है और नायरा उधर से बोलती है कि यार अब मुझे ऋषभ कॉल कर रहा है, वो मेरे से रोज़ मिलना चाहता है और तुझे पता है ऋषभ सच में बहुत अच्छा इंसान है, बहुत डाउन टू अर्थ है और अगर मैं उससे मिल भी लूँगी तो क्या फ़र्क पड़ता है, वो अच्छा लड़का है, मुझे तो उसमें अपना फ्यूचर भी दिखाई देता है। और तुझे तू तो झूठ का उसके बारे में पता नहीं क्या क्या बोलती है, इसको ताड़ता है उसको ताड़ता है, वो किसी को नहीं देखता मेरे अलावा। उसने मुझे बोला है तू ही उसके अंदर इतनी कमियां देखती है, पता नहीं तुझे ऐसा क्यों लगता है। inayat कहती है कि अच्छा अब तुझे वो लड़का सही लगता है और मैं गलत। तो नायरा कहती है अरे मैंने ऐसा कब बोला यार। inayat कुछ नहीं कहती, वो कॉल कट कर देती है और तुरंत वो ऋषभ के घर जाती है और ऋषभ लॉबी में बैठ के टीवी देख रहा होता है और घर में कोई नहीं होता। तो inayat उसे बोलती है कि क्यों तुम मेरी बेस्ट फ्रेंड नायरा को परेशान कर रहे हो, वो तुमसे नहीं मिलना चाहती, तुम उसे बार बार क्यों कॉल कर रहे हो। तो ऋषभ कहता है ओ हेलो, मैंने तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड नायरा को कभी कॉल नहीं किया, वही मुझे कॉल करती थी, वही मुझे मिलने को बुलाती थी। तो फिर ऋषभ को भी गुस्सा आ जाता है और वो कहता है ये देखो इसमें देख लो चैट्स में क्या लिख रखा है और ये नंबर देख लो किसने कॉल किया है। और जब inayat देखती है कि उधर से नायरा ने ही ऋषभ को कॉल किया है और ऋषभ ने कभी भी नायरा को कॉल किया ही नहीं, ये सब देख के तो inayat को शौक लग जाता है और वो सोचने लगती है कि अब नायरा मेरे से झूठ भी बोलने लग गई और वो अब मेरे से बातें भी छुपाने लग गई। अब तो वो inayat को समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे, उसका दिमाग काम नहीं कर रहा था। वो बस एक ही बात की रट लगा रखी थी कि नायरा अब उससे झूठ भी बोलने लग गई। फिर अगले ही दिन जब रात को हमेशा की तरह नायरा inayat से मिलने आती है, नायरा बहुत खुश थी, वो एक गुलाब भी लेके आई थी क्योंकि वो inayat को सॉरी बोलना चाहती थी। और वो सोचती है कि शायद आज inayat मान जाएगी, लेकिन inayat तुरंत उसके पास आती है और वो नायरा की स्कूटी की चाबी भी ले लेती है और वो कहती है कि इस गली में आओ, मुझे तुमसे बात करनी है। नायरा सोचती है अरे यार अब इसको क्या हो गया। वो तुरंत उसके साथ गली में जाती है। वो गली बिल्कुल सुनसान होता है लेकिन घर के पास में होता है। और इस बार पहली बार inayat नायरा के ऊपर इतना चिल्लाती है। वो चिल्लाती ही नहीं है, वो तो गालियाँ भी देने लगती है नायरा को, क्योंकि inayat के ऊपर जो बीत रही थी, जो वो फील कर रही थी, वो सिर्फ inayat ही समझ सकती थी। वो नायरा को सब कुछ बताने लगती है कि तुमने मेरे से झूठ बोला, तुम ही ऋषभ को मिलने के लिए बुलाती थी और तुमने मुझे कभी सच बताया ही नहीं। और वो बहुत सारी बातें नायरा को बताने लगती है। नायरा inayat को एक लफ्ज़ नहीं कहती, वो बस आंखों में आंखें मिला के inayat की आंखों में अपनी आंखें डाल के उसकी बातें सुन रही थी। inayat जब अपना सारा बात ख़त्म कर लेती है तो उसकी स्कूटी की चाबी नीचे फेंक देती है और वो जाते वक्त नायरा को टक्कर भी मार देती है। inayat तो चली जाती है और नायरा उसे जाते हुए देख रही होती है। इन दोनों के बीच में ऐसा पहली बार हुआ था जब दोनों ने सच में इतनी ज़्यादा लड़ाई कर ली है। अगले दो चार दिनों तक ये दोनों एक दूसरे से बात नहीं करते। नायरा तो inayat को कॉल करती है लेकिन inayat तो अभी भी गुस्से में ही थी। वो नायरा का कॉल देखते उसे कट कर देती है। और ऐसे ही दस बारह दिन बीत चुके थे और अब inayat को भी नायरा की याद आने लगती है। नायरा उसे कॉल करती है, inayat कॉल उठा लेती है। फिर नायरा inayat से कहती है कि मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ। inayat कहती है कि तू मेरे घर आ जा। inayat इतने गुस्से में थी कि वो नायरा से तू तड़ाक करके बात करने लगती है। नायरा कहती है मैं घर नहीं आ सकती, मुझे बाहर मिलना है। inayat कहती है अच्छा ठीक है। फिर अगले ही दिन वो दोनों बाहर मिलते हैं एक पार्क में और सुबह के आठ बज रहे होते हैं। inayat तो पहले ही पार्क में पहुंच गई थी। कुछ देर के बाद नायरा भी आती है और नायरा जैसे ही inayat के पास आती है वो रोने लगती है, वो सॉरी बोलती है और नायरा कहती है कि inayat मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूं, मैं कहाँ जाऊं। नायरा कहती है एक तरफ ऋषभ है, एक तरफ तू है और मैं दोनों को पसंद करती हूँ, मैं ऋषभ से प्यार करती हूँ और मैं तेरे से भी, मैं दोनों के साथ रहना चाहती हूँ, मैं दोनों में से किसी को नहीं खोना चाहती। नायरा ये सब बहुत रोते हुए कह रही होती है और नायरा को रोता देख inayat का दिल पसीज जाता है। वो नायरा को गले लगा लेती है और वो कहती है कि अच्छा बस कर तू, तुझे पता है तेरे से बात नहीं हुई ना इतने दिनों से, तो मैं अच्छे से खाना भी नहीं खाई हूँ। नायरा कहती है मैंने भी कुछ नहीं खाया। तो inayat कहती है अच्छा चल कुछ खाते हैं। फिर वो दोनों पास के एक रेस्टोरेंट में जाते हैं और वहाँ बैठ के खाना खाते हैं। दोनों खाना खाते हैं, दोनों अंदर से दुखी थे लेकिन एक दूसरे के साथ अच्छे से टाइम स्पेंड कर लेते हैं और दोनों घर चले जाते हैं। जब inayat घर जा रही थी वो ऋषभ को देखती है, उसे देख के inayat को बहुत गुस्सा आता है। फिर हर रोज़ की तरह रात को जब नायरा inayat के पास आती है तो inayat नायरा को अपने घर के अंदर बुलाती है। दोनों जब घर में बैठते हैं तो inayat कहती है कि आज तुम्हें मैं उस लड़के के बारे में सबूत के साथ सब कुछ बताना चाहती हूँ। तुम्हें ऐसा लगता है ना मेरी मेरी नज़र में ही वो लड़का गलत है, तुम्हारी नज़र में सही है, तो ये देखो वो है ये सब लड़कियों की फ़ोटो जिनके साथ वो रह चुका है। और inayat ये भी कहती है कि इन लड़कियों के साथ ये लड़का रह के इनके साथ पता नहीं क्या करके फिर इन्हें छोड़ दिया और मैं नहीं चाहती ऐसा तुम्हारे साथ हो। और जब नायरा सबूत के साथ सब कुछ ये देखती है तो उसे भी यकीन होने लगता है कि ऋषभ एक सही लड़का नहीं है। और फिर वो फिर नायरा inayat के पास जाके उसके हाथ पकड़ती है, वो कहती है कि inayat, मैं तुमसे वादा करती हूँ कि अब मैं इससे कभी नहीं मिलूंगी। और inayat को नायरा पे यकीन हो भी जाता है, उसे लगता है कि अब नायरा अब ऋषभ से कभी नहीं मिलेगी। और दोनों की दोस्ती में जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग हुई थी वो ख़त्म हो जाती है और दोनों फिर से अच्छे दोस्त बन जाते हैं जैसे पहले थे। रोज़ की तरह नायरा मिलने आती है, inayat उससे मिलती और दोनों बातें करते और ऐसे ही दो महीने बीत चुके थे। लेकिन एक दिन नायरा के ऑफिस से inayat को कॉल आता है। inayat कॉल उठाती है और उसे पता चलता है कि नायरा को चोट लगी है, वो गिर चुकी है। ये सुन के तो inayat के ऊपर मानो कोई पहाड़ी टूट चुका है, उसे बहुत फिक्र होने लगती है नायरा की। inayat तुरंत अपनी मम्मी के साथ नायरा को देखने के लिए जाती है और वो देखती है कि नायरा बेड पे लेटी है, लेकिन उसे काफ़ी चोट लगी है पैर में। उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा होता नायरा को इस हालत में देख के और inayat के तो हाथ पैर कांपने लगते हैं। तभी नायरा का भाई आता है। नायरा के भाई को देख के inayat हाय हेलो करती है और दोनों बैठ जाते हैं। और जहाँ पे नायरा का भाई बैठा था वहाँ पे एक गुलदस्ता भी था जिसमें बहुत सारे फूल थे। तो फिर inayat उससे पूछ ही लेती है, क्या ये गुलाब आप लेके आए हो नायरा के लिए? तो फिर उसका भाई कहता है, अरे नहीं नहीं, मैं नहीं लेके आया, ये तो वो लड़का लेके आया। inayat कहती है, कौन सा लड़का? तो फिर नायरा का भाई कहता है, वही लड़का जिससे ये रात भर बातें करते रहती है। उसकी बात सुन के inayat का तो सर घूमने लगता है। वो तुरंत उठती है और वो नायरा को देखने लगती है और इस समय उसे ये बात पता चली थी, वो नायरा पे, नायरा के पास जाके उसको कुछ बोल भी नहीं सकती थी और वो गुस्से में घर जाना चाहती थी, लेकिन inayat सोचती है कि इस हालत में नायरा को छोड़ के जाना सही नहीं। अब inayat अंदर से बहुत टूट चुकी थी, उसके अंदर थोड़ी सी भी ताकत नहीं थी कि वो कुछ बोल सके या रो सके। वो तो बस सोच रही होती है कि मेरे साथ ऐसा क्यों होता है, नायरा ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। inayat अपना सारा गुस्सा पी लेती है क्योंकि वो इस वक्त कुछ कर भी नहीं सकती थी। और करीब एक हफ्ते तक नायरा वहाँ पे बेड पे लेटी रहती है। फिर उसके बाद वो घर चली जाती है और जितने दिन भी नायरा वहाँ पे थी उसके साथ ही inayat थी और inayat बिना बताए नायरा नायरा के साथ थी। जब घर जाती है तो inayat को नायरा की मम्मी का कॉल आता है और नायरा की मम्मी कहती है, अरे inayat बेटा, नायरा तुमसे मिलना चाहती है, एक बार घर आ जाओ। inayat कहती है, ठीक है आंटी जी, मैं आती हूँ। और फिर inayat अपना फ़ोन रखती है और कुछ देर के बाद वो नायरा के घर पहुँच जाती। घर पहुँचने के बाद inayat देखती है कि नायरा छत पे बैठी हुई है और उस जब नायरा inayat को देखती है, नायरा बहुत खुश होती है, inayat को गले लगाने की कोशिश करती है, लेकिन वो तो बैठी हुई थी। फिर जब नायरा की मम्मी छत से नीचे चली जाती है तो inayat का गुस्सा फिर से नायरा के ऊपर फूटने लगता है और वो कहती है कि तुमने मुझे धोखा दिया, तुमने एक अनजान लड़के के लिए जिसके बारे में मैंने तुम्हें सारी सच्चाई बता दी, उसके लिए तुमने मुझे धोखा दिया, तुमने अपनी दोस्ती भी तोड़ दी। inayat कहती है कि नायरा, तुमने तो मेरे से वादा किया था ना कि तुम मुझसे कभी नहीं मिलोगी, लेकिन तुम मुझसे रोज़ रात को बात करती थी। खैर, अगर तुम्हें वो उतना ही पसंद है तो क्या तुम उससे शादी करोगी? अगर तुम उससे शादी नहीं करोगी तो क्यों उसके साथ रह रही हो, क्यों अपनी दोस्ती तोड़ रही हो तुम? inayat साफ साफ नायरा को कह देती है कि नायरा सुनो, अगर तुम उस लड़के के साथ रहना चाहती हो तो प्लीज़ मेरे साथ मत रहो। inayat कहती है कि दो महीने से तुम मुझसे बातें कर रही थी, तुम मुझसे मिलने भी जाती थी और तुमने मुझे बताया भी नहीं, क्योंकि तुम मुझे अपना दोस्त नहीं मानती ना। तुमने एक अनजान लड़के के लिए अपनी दोस्ती भी तोड़ दी। और इतना सब कुछ कहने के बाद inayat वहाँ से जाने लगती है और जाते जाते नायरा को कहती है कि आज के दिन के बाद तुम मेरे से मिलने मत आना, क्योंकि अब तुम्हारा मेरा कोई भी रिश्ता नहीं है। और जाते वक्त inayat देखती है कि नायरा के भाई ने भी सब कुछ सुन लिया है, तो inayat उसके भाई से कहती है कि अपनी बहन को रोक लो, वो जिससे बात करती है वो लड़का सही नहीं है। और ये सब कहने के बाद inayat अपने घर चली जाती है और अब inayat कोशिश करती है कि वो नायरा को बुला दे। और ऐसे दो महीने बीत चुके थे और अब inayat रोज़ योगा करती है और वो हर चीज़ करती है जिससे वो खुद को बिज़ी रख सके और उसे नायरा की याद ना आए। और ऐसे ही अब पाँच छः महीने बीत चुके थे। फिर पाँच छः महीने के बाद नायरा inayat के घर आती है और जैसे ही inayat नायरा को देखती है उसके जख्म फिर से फिर से उभर जाते हैं, उसका दिल फिर से दुखी हो जाता है। नायरा कहती है, inayat मैं तुम्हें यहाँ अपनी शादी का कार्ड देने आई हूँ। ये सुन के तो inayat पे और पहाड़ टूट जाता है और वो कहती है कि प्लीज़ तुम यहाँ से चली जाओ। और नायरा भी बिना कुछ बोले वहाँ से चली जाती है। और जब नायरा वहाँ से जाती है तो inayat बच्चों की तरह रोने लगती है। उसने नायरा को जाने के लिए तो बोल दिया था, लेकिन वो भी, लेकिन inayat भी नायरा से बात करना चाहती थी। वो भी चाहती थी कि नायरा बैठे उससे बात करे, लेकिन क्या करे। inayat के दिल में आज भी नायरा के लिए बहुत प्यार है। वो अभी भी नायरा से प्यार करती है, लेकिन कहना नहीं चाहती, क्योंकि inayat को पता है कहने का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि नायरा को उसकी फीलिंग समझ ही नहीं आएगी। खैर, अब इस बात को एक साल हो चुका है, नायरा ने ऋषभ के साथ नहीं किसी और लड़के के साथ शादी कर ली है और inayat की भी अब शादी होने ही वाली है। उसके लिए रिश्ते आ चुके हैं और उसकी शादी अब कंफर्म हो चुकी है। और दो दोस्त जो कि एक दूसरे से इतना प्यार करते थे, एक दूसरे के लिए कुछ भी कर सकते थे, वो दोस्त अब एक दूसरे से बात भी नहीं करते। दोनों के बीच में क्या हुआ नहीं हुआ ये तो पता ही है, लेकिन इन दोनों की दोस्ती जैसे टूटी वो तरीका सही था या नहीं, ये तो आप लोग मुझे कमेंट में बताओगे। सो गाइस, बस ये कहानी यहीं तक थी। Thanks for watching. Story आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना। चैनल पे पहली बार आए हो और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। अभी के लिए बाय, मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट स्टोरी में। और हाँ, अगर आप इंस्टा पे फॉलो करना चाहते हो तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन।